नमस्कार, मैं अशोक विश्वकर्मा hindi parakh में आपका स्वागत है। आज की क्लास में अव्ययीभाव समास को 50 उदाहरणों के साथ पूरे डिटेल में पढ़ेंगे। साथ में अव्ययीभाव समास पहचानने के ट्रिक भी बताया जाएगा। उदाहरण देखते ही, पलक झपकते ही आप अव्ययीभाव समास को पहचान पाएंगे। समास से संबंधित अन्य लॉन्ग वीडियो और शॉर्ट वीडियो बने हुए हैं, यदि आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं। तो आइए जानते हैं अव्ययीभाव समास को। जिस समास का पहला पद प्रधान हो और वह अव्यय हो तो उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। पहला पद प्रधान होता है तो वह अव्ययीभाव समास होता है। परीक्षा में ऐसे भी प्रश्न पूछता है कि किस समास में पहला पद प्रधान होता है तो वह है अव्ययीभाव समास। और वह अव्यय हो, पहला पद क्या होता है? अव्यय हो। अव्यय अविकारी पद है। अव्यय से संबंधित वीडियो बना हुआ है, आप प्ले लिस्ट से उसे देख सकते हैं। तो क्या है यहाँ पर? पहला पद प्रधान होता है और अव्यय होता है। अव्यय क्या होता है? अविकारी होता है, जिसके ऊपर लिंग, वचन, पुरुष, काल, कारक का कोई असर नहीं पड़ता है। इसे उदाहरण से समझते हैं। ढेर सारे उदाहरण हैं, 50 उदाहरणों के साथ आप जानेंगे कि अव्ययीभाव समास क्या होता है। परीक्षा में आपका एक भी सवाल मिस नहीं होगा यदि आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखेंगे। यह समासिक पद है और यह समास विग्रह है। प्रतिदिन, यहाँ देख रहे हैं प्रति जो है वह पहला पद क्या है? प्रति, यही प्रधान है। और प्रति देखेंगे तो क्या होता है, यहाँ भी प्रति मास में प्रति है, प्रत्येक यहाँ यण स्वर संधि है। जब प्रत्येक का जब संधि विच्छेद करेंगे तो प्रति होगा, प्रतिवर्ष में भी प्रति है। तो प्रति देखते हैं तो वह अव्ययीभाव समास है। और इसका विग्रह कैसे करेंगे? प्रतिदिन का प्रत्येक दिन या दिन दिन या हर दिन, तीन तरीके से कर सकते हैं। प्रति मास का हर मास, प्रत्येक का एक एक, प्रति वर्ष का हर वर्ष। अगला उदाहरण है समासिक पद का, जिसको समस्त पद भी कहते हैं। भरसक, यहाँ देख रहे हैं भर लिखा रहेगा, पहला पद भर है, भरसक, भरपूर, भरपेट। तो पहला पद भर होता है तो वह अव्ययीभाव समास होता है। इसके पहले उदाहरण में क्या दिखाया गया कि पहला पद प्रति होता है, यहाँ भर है। कैसे विग्रह करेंगे भरसक का? तो पूरी शक्ति के साथ, शक यानी शक्ति हो गया, भरपूर पूरा भरा हुआ, भर पेट पेट भर कर, यह विग्रह हो गया। इसके बाद है आजन्म, तो यहाँ पहला पद आ है, आजीवन में आ है, यहाँ आजानु में आ है, आमरण में आ है। तो यहाँ पर आ देखते हैं तो वह होता है अव्ययीभाव समास होता है। तो आजन्म का विग्रह कैसे करेंगे, क्या हो जाएगा? जन्म तक होगा। यहाँ पर आज प्लस जन्म नहीं होगा, क्या होगा? जन्म तक।
आजीवन का जीवन भर। आ जानू, जानू का अर्थ होता है घुटना होता है। आ जानू तो जानुओं तक, यानी ब्रैकेट में लिख देंगे घुटनों तक। महाराणा प्रताप को आजानु बाहु कहा जाता है क्योंकि बाहु यानी जो भुजाएं हैं वह घुटनों तक होती थी, इसलिए आजानु बाहु कहा गया है महाराणा प्रताप को। तो यहाँ क्या बताया गया कि आ होता है। अब पहला पद आ देखेंगे तो वह होता है अव्ययीभाव समास, भर देखेंगे तो अव्ययीभाव समास, प्रति देखेंगे तो अव्ययीभाव समास। देख रहे हैं आ समुद्र में भी आ है तो समुद्र पर्यंत हो गया। आपाद मस्तक में आ देख रहे हैं, पाद माने क्या होता है, पैर होता है, मस्तक माने सिर हो गया, सिर से पैर तक विग्रह हो गया। अभूतपूर्व, पहला पद यहाँ पर क्या देख रहे हैं, अ देख रहे हैं, तो जो पहले नहीं हुआ। इसके बाद अव्ययीभाव समास पहचान करने का, पहचानने का अगला ट्रिक है कि पहला पद यथा देखते हैं। यथा यहाँ देख रहे हैं, यथा शक्ति में है, यथा विधि में यथा है, यथा कर्म में यथा है, तो यथा देखते हैं तो वह अव्ययीभाव समास होता है। विग्रह कैसे करेंगे, यथा सामर्थ्य का तो सामर्थ्य के अनुसार, यथा शक्ति शक्ति के अनुसार, यथा के स्थान पर के अनुसार लगा देंगे, हर स्थान पे नहीं होता है, उसे आगे उदाहरण में देखेंगे। यथा विधि विधि के अनुसार, यथा क्रम क्रम के अनुसार, यथा नीति नीति के अनुसार, आज्ञा अनुसार आज्ञा के अनुसार, अनुरूप, यहाँ पहला पद अनु देख रहे हैं, अनु, तो अनु होता है पहला पद, तो यह अव्ययीभाव समास होता है, तो रूप के अनुसार, अनुकूल तो मन के अनुसार। देखेंगे यहाँ यथा संभव, तो संभव के अनुसार नहीं होगा, इसका विग्रह क्या होगा, जैसा संभव हो। यथा शीघ्र जितना शीघ्र हो सके, यथोचित यहाँ पर क्या होगा, यथोल है, संधि विच्छेद करेंगे तो यथा जोड़ उचित होगा, तो क्या होगा, जितना उचित हो। हर रोज, यहाँ पर हर देखेंगे पहला पद हर होता है तो वह अव्ययीभाव समास होता है। हर रोज तो रोज रोज, हर दिन तो हर प्रत्येक दिन होगा। बेशक, यहाँ पहला पद बे लगा हुआ है तो होगा शक के बिना। बेरोजगार रोजगार के बिना। बा अदब, बा लग गया तो क्या हो जाएगा, के साथ होगा, अदब के साथ। बा इज्जत, इज्जत के साथ, ब लगा रहेगा तो अव्ययीभाव समास होता है। खूबी के साथ। यहाँ सहर्ष सपरिवार में यहाँ क्या दिख रहे हैं कि पहला पद यहाँ पर स लगा हुआ है, सपरिवार में भी स है, सहर्ष में स है, तो पहला पद स होता है, वहाँ भी अव्ययीभाव समास होता है। तो सहर्ष हर्ष के साथ, सपरिवार परिवार के साथ, सपत्नीक तो पत्नी के साथ। पहला पद हम लगा रहता है, यहाँ हम देख रहे हैं तो यह अव्ययीभाव समास है। सफर के साथ। प्रत्यक्ष संधि विच्छेद करेंगे तो प्रति जोड़ अक्ष होगा, यानी आँखों के सामने, अक्ष यानी आँख होता है, आँखों के सामने। परोक्ष भी अव्ययीभाव समास है, आँखों के पीछे।
अव्ययीभाव समास के अन्य उदाहरण देख रहे हैं, यहाँ पर बे लगा हुआ है, बेकाम तो यह हो गया काम के बिना, बेकार कार्य के बिना, बाल जहाँ लगा रहता है बा, यहाँ भी अव्ययीभाव समास है। तो कायदे के अनुसार बेफायदा फायदे के बिना, बेमतलब मतलब के बिना, यहाँ बे लगा हुआ है। और यहाँ पर सा लगा हुआ है तो सा नहीं, यहाँ पर क्या है, स है, स जोड़ आदर, जैसे सहर्ष है, स परिवार में स लगा हुआ है तो हो गया यहाँ पर आदर सहित, यानी आदर के साथ। निस्संदेह, यहाँ पर नि देख रहे हैं लगा हुआ है, संदेह रहित। निर्भय, जहाँ पर नीर होता है, यहाँ ये जो रेफ है वह क्या हो जाएगा, र हो जाएगा आधा, तो निर्भय बिना भय के, निर्दोष बिना दोष के, ये सारे अव्ययीभाव समास के उदाहरण हैं। अव्ययीभाव समास का अगला उदाहरण है खूबसूरत। तो पहला पद खूब है तो वह अव्ययीभाव समास है। इसका विग्रह क्या होगा, अच्छी सूरत वाली। समास विग्रह क्या होता है, पदों को अलग अलग करना। यहाँ दो पद है, खूब और सूरत, दोनों पदों को अलग अलग किया गया। नी डर, यहाँ पहला पद नी होता है, निसंदेह में भी यहाँ पर नी है, तो क्या होगा, डर के बिना, संदेह के बिना। घर घर, गांव गांव, शहर शहर, नगर नगर, गली गली, एक ही शब्द दो बार आए और दोनों के बीच में योजक चिन्ह हो, हाइफन हो, तो यहाँ पर क्या होता है, वह अव्ययीभाव समास होता है। तो घर घर का विग्रह क्या होगा, प्रत्येक घर या हर घर, गांव गांव हर गांव, गली गली हर गली। अब यहाँ देख रहे हैं हाथों हाथ, रातों रात, बीचों बीच, तो हाथों हाथ का क्या होगा, हाथ ही हाथ में, रातों रात का रात ही रात में, बीचों बीच बीच ही बीच में, दिनों दिन दिन ही दिन में, ये सारे अव्ययीभाव समास के उदाहरण हैं। अव्ययीभाव समास का अगला उदाहरण है साफ साफ, एक ही शब्द दो बार आया, दोनों के बीच में हाइफन है यहाँ पर है, तो यहाँ पर हर साफ नहीं होगा, जैसे गांव गांव में हर गांव है, तो यहाँ पर यह क्या होगा, बिल्कुल साफ। जल्दी जल्दी क्या होगा, बिल्कुल जल्दी। इस वीडियो में अव्ययीभाव समास के 50 एग्जाम्पल दिए हुए हैं, 50 उदाहरण दिए गए हैं और विभिन्न प्रकार के यहाँ उदाहरण है। तो ट्रिक भी बताया गया है कि कैसे पहचानेंगे, पहला पद में क्या होता है, नी होता है, हर होता है, बे होता है, प्रति होता है, यथा होता है, पुनरुक्त शब्द होता है, एक ही शब्द दो बार आता है, तो ये सारे स होता है, तो ये सारे अव्ययीभाव समास पहचाने का ट्रिक है। तो वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट कर बताएं। यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो hindi parakh को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके। वीडियो का लाइक और अपने साथियों के बीच शेयर करें। नमस्कार।